नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको हमारे YouTube channel Bloom to Explore में। आज हम ऐसी जगह कवर करेंगे जहां बच्चे हों या बूढ़े, सबको यहां घूमना अच्छा लगेगा। जी हाँ, आज हम जाएंगे Bannerghatta National Park में, जहां हम बहुत सारा प्यारा प्यारा व्यूज़ को एंजॉय करेंगे। location कवर करने से पहले आपको कुछ मैं बताना चाहती हूँ। बहुत दिनों से मैं आपको वीडियो शेयर नहीं कर पा रही थी, इसलिए दिल से सॉरी। बहुत दिनों से मेरा तबीयत ख़राब था, इसलिए आपको मैं वीडियो शेयर नहीं कर पा रही थी। मैं तो आप लोगों को बहुत मिस कर रही थी, क्या आप भी हमें मिस कर रहे थे? प्लीज़ आपका प्यारा प्यारा कमेंट हमें दीजिएगा, हमें आपका कमेंट पढ़ना बहुत ही अच्छा लगता है। जिन्होंने भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए आपको बोर नहीं करते हैं, location की ओर बढ़ते हैं। आज हम कवर करेंगे how to reach there, entry price, food facility, safari experience, inside information. Bannerghatta Biological Park is located about 22 kilometers south of Bangalore city. It is having different units such as Zoo, Safari, Butterfly Park and Rescue. Bangalore से आपको मिनिमम 2 आवर्स लगेगा वहाँ पहुँचने के लिए। आप कार, बस या ऑटो से जा सकते हैं। जू टाइमिंग है 9:30 AM to 5 PM and safari timing है 10 AM to 4:30 AM and every Tuesday is holiday. Safari price का डिटेल्स आप यहाँ बोर्ड पर देख सकते हैं। देखिए, हमने टिकट कर लिया है, अभी हम Safari के लिए जा रहे हैं। Safari is available in 3 modes of transportation, AC, non AC, jeep. आप यहाँ पर जो भी आपका मन है उसमें जा सकते हैं। बेस्ट टाइमिंग है Safari के लिए early morning and mid afternoon.
अभी हम बस में बैठने के लिए जा रहे हैं। हमने नॉन एसी बस किया था क्योंकि हमें Nature को फील करना था। एसी बस में तो आप फ्रेश एयर ऐसा फील नहीं कर सकते। आप यदि फ़ोटो और वीडियो बनाना चाहते हैं तो आप ड्राइवर के पास बैठ सकते हैं, नहीं तो विंडो के पास आप बैठ सकते हैं। Seats are available on first come first serve basis. Safari में आप lion, tiger, elephant, Nilgiri, variety deer, bear ऐसा बहुत सारा वाइल्ड एनिमल आपको देखने के लिए मिलेगा। अभी हम पहुंच गए हैं Dear Safari में। देखिए कितना प्यारा प्यारा डियर है यहाँ पर, पूरा झुंड है यहाँ, आप देख सकते हैं। डियर देखिए खा भी रहे हैं और पानी भी पी रहे हैं। इतना पास में एनिमल को देखना बहुत ही अच्छा लग रहा है। अभी हम बेयर के पास पहुंच गए हैं। गर्मी के कारण वो बाहर नहीं आ रहे हैं, दूर से ही थोड़ा थोड़ा दिख रहा है। बस धीरे धीरे अंदर जा रहा है और हम Nature को एंजॉय कर रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं आगे हमें क्या क्या देखने के लिए मिलता है। अभी हम एलिफेंट के पास पहुंच गए हैं। देखिए गोपू तो एलिफेंट को देखकर बहुत ही खुश हो रहा है। एक साथ इतना एलिफेंट को देखना एक अलग एहसास है। अभी हम Lion Safari की ओर बढ़ रहे हैं। 19 lions are housed in 5 hectare area inside the Bannerghatta National Park and can be spotted during lion safari from close quarters. जंगल में आपको घूमने के टाइम वेराइटी बर्ड्स एंड छोटा छोटा एनिमल्स भी देखने के लिए मिलेगा। अरे अचानक से बस यहाँ पर क्यों रुक गया? शायद एनिमल कुछ है यहाँ पर, आपको दिखाते हैं। ओहो, यहाँ पर तो जंगल का राजा लायन है।
लायन देखिए मॉर्निंग टाइम यहाँ पर आराम से बैठकर धूप ले रहे हैं। गोपू तो देखकर पूरा डर गया, मम्मा लायन देखिए मुझे खा जाएगा, ऐसा चिल्ला रहा है। यहाँ पर देखिए बहुत सारे लायन बैठे हुए हैं, जैसे लग रहा है कुछ इम्पोर्टेंट मैटर में डिस्कशन कर रहे हैं। अभी हम जा रहे हैं Tiger Safari की ओर। 33 tigers including 7 white tigers. Tigers are maintained in 3 groups. While 2 groups rest in their respective enclosures, the third group is released in the reserve forest area for viewing by tourists. देखिए यहाँ पर कितना बड़ा टाइगर घूम रहा है, उसको थोड़ा सा भी डर नहीं है। बसेस जा रहे हैं, थोड़ा डरे नहीं, पूरा रोड के ऊपर वो घूम रहा है। हाँ क्यों ना घूमे, नेशनल एनिमल जो ठहरा है वो india के जहाँ आराम से जा सकता है, जहाँ भी चाहे वो। देखिए साइड में एक बड़ा वाइट टाइगर घूम रहा है, जो इस Safari का मेन अट्रैक्शन है, वाइट टाइगर। देखिए वाइट टाइगर जंगल के अंदर जा रहा है, हम भी आगे बढ़ते हैं।
हम Safari विजिट करने के बाद हमें बस बटरफ्लाई के पास ड्रॉप किया। चलो अभी हम चलते हैं Butterfly Park में। यहाँ पर भी टिकट करना पड़ता है, एडल्ट के लिए 50 रुपीज़ एंड बच्चों के लिए 30 रुपीज़। हम अभी Butterfly Park एंट्री कर रहे हैं। बच्चों के लिए ये बेस्ट प्लेस है क्योंकि यहाँ अंदर एक छोटा सा पार्क भी है एंड रेस्ट रूम भी है। यहाँ एक ग्रीन हाउस बनाया गया है एंड आर्टिफिशियल वाटरफॉल डिज़ाइन बनाया गया है। बहुत बटरफ्लाई इनसाइड आप देख सकते हैं। If you are a butterfly lover or love to use a camera, you have to come here for some cool shots and look around to spot these beautiful creatures. यहाँ बहुत वेराइटी बटरफ्लाई है। 30 स्पेसीज ऑफ बटरफ्लाई आपको देखने के लिए मिलेगा। This is India's first butterfly enclosure. अंदर एक बटरफ्लाई म्यूजियम है। यहाँ पर आपको बटरफ्लाई का पूरा लाइफ साइकिल आपको देखने के लिए मिलेगा। बच्चे को यदि आप खाना खिलाना चाहते हैं तो यहाँ पार्क में बहुत ओपन स्पेस है, आप बैठकर आराम से उसको खिला सकते हैं और आप रेस्ट भी ले सकते हैं। यहाँ पर देखिए बच्चे कैसे एंजॉय कर रहे हैं। आप यहाँ पर कुछ टाइम स्पेंड करने के बाद Zoo के अंदर जाकर आप देख सकते हैं। अभी तो हम पूरा Safari एंड Butterfly Park पूरा कवर कर लिए हैं, तो अभी वीडियो बहुत लॉन्ग हो रहा है, तो हम आपको नेक्स्ट वीडियो में पूरा Zoo कवर करेंगे। वहाँ पर आपको बहुत सारा एनिमल्स जैसे बर्ड, स्नेक, क्रोकोडाइल्स आपको दिखाएंगे। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में।
जिन्होंने भी हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। जब इसका पार्ट 2 आएगा आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड जय जगन्नाथ।